दोस्तों, आज मैं आप सबके बीच एक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण सवाल लेकर आए हैं कि जमीन नापी के लिए sarkari Amin या भूमापक को कैसे बुलाएं। एकदम ये मोस्ट डिमांडिंग टॉपिक है। कई लोग कमेंट करके पूछते रहते हैं कि सर हमारी जमीन में विवाद है और ये विवाद प्राइवेट अमीन से नहीं निपट रहा है, तो हम sarkari Amin से नापी कैसे कराएं, क्या है प्रक्रिया, क्या है प्रोसेस। तो बस दोस्तों आपको इसका जवाब मिलने वाला है इस वीडियो में, एकदम बारीकी के साथ, चिंता जरा सा भी नहीं करना है। लेकिन हाँ, मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि मैं भूमापक अमीन का कोर्स करवाता हूं, एक साल का डिप्लोमा कोर्स और साथ में तीन महीना का सर्टिफिकेट कोर्स। आपको जो भी कोर्स करना है, चाहे डिप्लोमा या फिर तीन महीना वाला सर्टिफिकेट कोर्स, दिए गए नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं और कोर्स से रिलेटेड जानकारी आप ले सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपको कोर्स करना है तभी कॉल करें, समय बर्बाद करने से कुछ भी नहीं होने वाला है, उससे अच्छा है कि आप दूसरा काम करें। और रह गई बात कि ये जो क्लासेस हैं वो हमारा एप्लीकेशन genius maker पर होता है, जो आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। सर्च कीजिएगा genius maker, आ जाएगा मेरा एप्लीकेशन, इंस्टॉल कीजिएगा, मोबाइल नंबर से लॉगिन कीजिएगा तो वहीं पर कोर्स आपको दिख जाएगा। ठीक है, अगर खरीदने वगैरह में परेशानी होगी तो आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं दिए गए नंबर पर। चलिए खैर, आज के टॉपिक के ऊपर आते हैं, ज्यादा क्या बोलते हैं प्रमोशन नहीं करते हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों, सपोज कीजिए एक व्यक्ति है ए, एक व्यक्ति है ए, इसका कुछ जमीन है किसी गांव में, एक गांव में इस ए का क्या है, जमीन है। देखिए ये वाला जमीन जो है ना, किसका है, ए का है। अब ऐसा थोड़ी ना है कि भाई एक गांव में केवल ए का ही जमीन होगा, भाई बहुत सारे रैयत होंगे, उनका भी जमीन होगा अगल बगल में, सरकार का भी जमीन रहता है। तो यहां पर दोस्तों सपोज कीजिए कि अगल बगल में और भी जमीन है इस प्रकार से, ठीक है, टेढ़ा मेढ़ा हो सकता है, मायताकार वगैरह करके बना दे रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं समझना एकदम जमीन जो इसी तरह से रहता है किसी का प्लॉट। क्लियर। चलिए दोस्तों, अब है जमीन जो भी है, जो भी प्लॉट किसी रैयत का है भाई, वो नक्शा में होता है। ठीक है, नक्शा में दर्ज होता है और हर प्लॉट का अपना एक नंबर होता है जिसको हम लोग प्लॉट नंबर या खेसरा नंबर कहते हैं। तो सपोज कीजिए ए का जो प्लॉट है, उस प्लॉट का जो प्लॉट नंबर है वो है 126। कितना है, 126। क्लियर। इस प्लॉट का अपना एक पहचान है और ये पहचान नंबर के द्वारा होता है। चलिए दोस्तों, एक को क्या है ना, इस जमीन से आपत्ति है, इस जमीन से आपत्ति नहीं, जमीन तो इसका है ही, लेकिन भाई इस जमीन का जितना क्षेत्रफल है वो उतना नहीं कब्जा कर पाया है। जो अगल बगल वाले लोग हैं ना, इसके जमीन पर चढ़ गए हैं और ये बेचारा बार बार प्राइवेट अमीन को बुला रहा है, लेकिन मामला सिमट नहीं रहा है। बहुत पैसा खर्च हो जा रहा है। भाई प्राइवेट अमीन को आप बुलाइएगा तो तो अपना हाजिरी लेगा, हजार, दो हजार, तीन हजार, साढ़े तीन हजार जो भी उसका बनता है उसको देना पड़ेगा, नापी आप कराएं चाहे ना कराएं। लेकिन ये बेचारा बहुत परेशान है क्योंकि इधर के दबंगई लोग जो हैं मान ही नहीं रहे हैं और बहुत दिन से कब्जा करके रखे हुए हैं, छोड़ ही नहीं रहे हैं, मामला सुलझ नहीं रहा है गांव के स्तर पर। अब दोस्तों इसके अगल बगल के जो प्लॉट है इनका भी प्लॉट नंबर होगा, खैर हटाइए। अब एक को आपत्ति है, यहाँ प्राइवेट अमीन से इसका निपटवारा नहीं हो रहा है, अब इसके पास जो अधिकार है उस अधिकार का प्रयोग करेगा और sarkari Amin को बुलाएगा। तो क्या करेगा, सबसे पहले जाएगा दोस्तों अंचल। ये व्यक्ति जो है कहां चला जाएगा, अंचल चला जाएगा, अंचल कार्यालय चला जाएगा। और अंचल में किसके पास जाएगा भाई, ये जाएगा अंचलाधिकारी के पास। किसके पास, अंचलाधिकारी के पास, ठीक है। अब यहां पर जो है ये व्यक्ति जो है इनको एक आवेदन लिखेगा। क्या लिखेगा, आवेदन लिखेगा। अब आवेदन किस प्रकार लिखेगा उसका फॉर्मेट आप यहां पर देख सकते हैं। सेवा में अंचल अधिकारी, अंचल का नाम, अनुमंडल का नाम लिखना है, जिला का नाम लिखना है, महाशय मैं, ठीक है, किसका पुत्र है वो लिखिए, निवासी, डाकघर, थाना, अंचल, जिला, निम्नलिखित अंकित भूमि की नापी कराना चाहते हैं। अब जिस जमीन का आप नापी कराना चाहते हैं उसका सारा डिटेल यहां पर आपको देना है कि जमीन का खाता संख्या क्या है, खेसरा संख्या क्या है, रकबा यानी क्षेत्रफल कितना है, चौहद्दी क्या है, मतलब उस प्लॉट के अगल बगल में कौन कौन है, कौन कौन सा प्लॉट है, ठीक है, राजस्व थाना संख्या, राजस्व मौजा, ये सारा चीज जमीन का विवरण अंकित हो गया। अगर दो प्लॉट का कराना है तो सीरियल नंबर एक और दो दे करके यहाँ पर जो है सीरियल नंबर नहीं, या खाता संख्या जो जो है लिखना है, खेसरा संख्या जो जो है उसको लिख देना है, ठीक है। फिर यहाँ पर सारा चीज लिखा गया है, विश्वास भाजन, याचिकाकर्ता का हस्ताक्षर, यहाँ पर हस्ताक्षर कीजिएगा, साथ में डेट यहाँ पर डालिएगा, और साथ में दोस्तों यहाँ पर पहला, दूसरा, तीसरा करके जितने भी लोग हैं जहां पर आपका जमीन है अगल बगल में जिनसे आपकी आपत्ति है उनको वहां पर रहना जरूरी है, उनका नाम यहाँ पर लिख सकते हैं, पिता का नाम और साथ में एड्रेस भी लिख दीजिएगा, क्योंकि इन्हीं एड्रेस पर जो है इन लोगों को नोटिस भी भेजा जा सकता है, किसके द्वारा, अंचलाधिकारी के द्वारा। तो ये हो गया एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन को आपको किसके पास देना है, अंचलाधिकारी को देना है। अब अंचलाधिकारी जो है वो सारा चीज जांच करेंगे कि भाई जो फलना प्लॉट नंबर या खाता संख्या वाला जो जमीन है वो जो व्यक्ति मतलब कि याचिका दायर किया है उसके नाम से है कि नहीं है, सबसे पहले ये पड़ताल होगा। और साथ में ऐसा नहीं केवल एप्लीकेशन देना है आपको, साथ में जो जमीन के आपके कागजात हैं, मूल दस्तावेज हैं, उनको भी अटैच करके आपको अंचलाधिकारी को देना है। तो इस तरह से यहाँ पर जो है पहले आपके अंचल में जो है टेस्ट होगा, मतलब टेस्ट करने का मतलब जांच होगा कि भाई ये जमीन उस व्यक्ति के नाम से है या फिर अगर पाया गया कि हाँ भाई सही है तो फिर जो है अंचलाधिकारी क्या लेंगे, फीस लेंगे, sarkari Amin का फीस लेंगे, ठीक है। और वो हजार पंद्रह सौ के आसपास में रहता है, दो हजार भी हो सकता है, हर स्टेट का अलग अलग, ठीक है, हर जगह का अलग अलग, बाद में साइड से भी देना पड़ता है, ये सब आप तो पता ही है, ठीक है। चलिए खैर दोस्तों, अब यहाँ पर अंचलाधिकारी जो है sarkari Amin का फीस ले लेंगे, जिसने दायर किया है। ए से समझिए कि यहां पर फीस ले लिया गया। अब देखिए हम आपको यहां पर समझाए हैं इस जमीन को लेकर के कि भाई विवाद है, यहां पर चढ़ गया है, बढ़ गया है, ये सब। देखिए मामला कई तरीके तरीके के होते हैं, ठीक है, बहुत तरह के हो सकते हैं। कुल मिलाकर के आपको यह समझना है कि एक को नापी कराना है, अपने जमीन का सीमांकन करवाना है, सिंपल सी फंडा है। मामला बहुत तरह के हो सकता है, इसीलिए मैं बता रहा हूं कि बहुत तरीका हो सकता हो सकता है क्योंकि भाई 90% केसेस जो है ना जमीन से ही जुड़े हुए कोर्ट में पेंडिंग है। ये बात आपको कान खोल करके सुन लेना चाहिए, ठीक है। चलिए खैर हटाइए। अब दोस्तों अंचलाधिकारी जो है अमीन का जो sarkari Amin का जो होता है फीस होता है वो ले लेंगे और आपको जो है सो उसका रिसीविंग भी दे दिया जाएगा और उसको संभाल करके इस ए को रखना होता है। चलिए दोस्तों अब क्या होगा, अब ये अंचलाधिकारी जो है नोटिस भेजेगा, जिनका जिनका आप यहां पर नाम दिए हैं उनके पास क्या जाएगा, नोटिस जाएगा कि आपको कोई आपत्ति तो नहीं है भाई, जिस जमीन का नापी होने वाला है sarkari Amin द्वारा किसी तरह का आपत्ति है, तो अगर किसी तरह का आपत्ति होगा तो भाई वहां लोग बताएंगे। और ऐसा नहीं कि मतलब कि आपत्ति है कुछ भी बता देगा चल जाएगा, नहीं भाई उसका प्रमाणित भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर के जो है सो नापी की प्रक्रिया फिर इसके बाद अगर किसी को आपत्ति नहीं है, नापी होने में अगर सब लोग विवश है, मतलब मजबूरन जो है नापी अब होगा ही होगा, क्योंकि भाई मान चलिए दबंगई से आप चाहेंगे इसका जमीन हड़प के रख लेंगे, आप कहेंगे नापी नहीं कराएंगे, तो भाई क्यों नहीं कराइएगा, कराना होगा, वो आवेदन दिया है, उसका अधिकार है, करा सकता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि अगल बगल के जो लोग वहां गए हैं कुछ भी कह करके माफी को पेंडिंग करा देंगे, आज पेंडिंग कराएंगे तो कल होगा ही होगा, ये कंफर्म है, क्योंकि आपका अधिकार है, आप लड़िएगा ढंग से तो पाइएगा, जीतिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों अब यहां पर जो है ये प्रक्रिया होने के बाद जब किसी को आपत्ति नहीं होगा तो एक नियत तिथि इनके द्वारा तय की जाएगी, अंचलाधिकारी द्वारा एक नियत तिथि तय की जाएगी और इस नियत तिथि को, और ये नियत तिथि लगभग एक महीना के आसपास हो सकता है, कई मामलों में जो है डेढ़ महीना दो महीना भी लगा दिया करते हैं, कई मामलों में जो है पंद्रह दिन बीस दिन में, सब इसका भी खेल कहीं कहीं होता है, ठीक है, ये मैं बता दे रहा हूं। चलिए खैर हटाइए। अब नियत तिथि हुआ दोस्तों, अब उस नियत तिथि को वहां पर कौन जाएंगे, अमीन साहब जाएंगे, sarkari Amin जाएंगे या फिर अंचल अमीन का ये जो कहिए, ठीक है, sarkari Amin जो है उस नियत तिथि को जो है उस प्लॉट पर पहुंच जाएंगे और नापी करना शुरू करेंगे, आसपास के लोग भी वहां पर मौजूद रहेंगे। sarkari Amin का काम है कि भाई इस जमीन का सीमांकन कर देना है। क्या करना है, सीमांकन, मतलब इस प्लॉट का जहां जहां तक सीमा है, जो कॉर्नर है, उसको यहां पर पत्थर वगैरह गड़वा करके जो है इस प्लॉट को क्या करना है, एकदम अलग कर देना है कि हाँ भाई यहां यहां तक इसका लंबाई चौड़ाई है, क्लियर। अब इसका सीमांकन जो है sarkari Amin के द्वारा हो गया। और हाँ, अगर अगल बगल के व्यक्तियों को दिक्कत होता है कि नहीं sarkari Amin जो है पैसा वगैरह लेकर के इसको जमीन ज्यादा दे देगा, अगर आपत्ति है किसी प्रकार का, तो अगल बगल के जो अमीन हैं वो अपना प्राइवेट अमीन भी रख सकते हैं, ताकि अगर sarkari Amin गलती करता है तो उसकी पकड़ की जा सके, ठीक है, ये अधिकार है।
चलिए खैर हटाइए। अब दोस्तों यहां पर सीमांकन हो गया। सीमांकन होने के बाद दोस्तों यहां पर दो तरह की चीजें जो है यहां पर तैयार होगा, ठीक है। एक होगा मापी प्रतिवेदन, मापी प्रतिवेदन और नक्शा। अब ये दोनों चीजें जो है दोस्तों इस अंचलाधिकारी को दे दिया जाएगा, ठीक है। sarkari Amin के द्वारा जो मापी प्रतिवेदन है साथ में जो नक्शा है वो अंचलाधिकारी को थमा दिया जाएगा और इस तरह से आपके जमीन का जो है इस ए व्यक्ति के जमीन का सीमांकन हो जाता है। अब दोस्तों मान के चलिए सीमांकन हो गया तो अब तो ये बल्ले बल्ले कोई टेंशन नहीं भाई, उसका जितना जमीन था सीमांकन हो गया, अपना जोतकोड़ प्रारंभ करेगा, जो भी काम उसका है वो करना शुरू करेगा, बाउंड्री करेगा, जो उसको करना करेगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन दोस्तों अगर sarkari Amin नाप के गया है और अगल बगल लोगों को अगर किसी तरह का आपत्ति है, या फिर मान के चलिए एक को ही आपत्ति कि भाई sarkari Amin अगला पार्टी से जो है सो मिली भगत होकर के ये काम गड़बड़ कर दिया है, अगर किन्हीं को भी किसी तरह का आपत्ति होता है तो वो कोर्ट भी जा सकते हैं, कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। तो यहां पर दोस्तों आपको जाना पड़ेगा भूमि सुधार, भूमि सुधार उपसमाहर्ता न्यायालय में, और यहां पर जो है दोस्तों आपको अपील दाखिल करना पड़ेगा, वो भी 30 दिन के भीतर, 30 दिन के भीतर। इतने दिन के अंदर जो है अगल बगल वाले लोग जो है अपील दायर कर सकते हैं न्यायालय में जाकर के। अगर 30 दिन से ज्यादा होता है तो फिर उसका आपको पूरा ये देना पड़ेगा और साथ में फाइन भी लग जाता है। तो 30 दिन के अंदर अगर देते हैं तो मामला जो है जल्दी वहां पर ले लिया जाएगा और कानूनी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। लेकिन ज्यादा होता है तो फाइन भी लिया जा सक फाइन भी लिया जाएगा, साथ में हो सकता है कि वहां पर आपका आवेदन खारिज कर दिया, आपका अपील खारिज कर दिया जाए, ठीक है। चलिए दोस्तों अब यहां पर मान के चलिए किसी को आपत्ति है और ये गया है न्यायालय में, न्यायालय में दाखिल किया अपील 30 दिन के भीतर, तो फिर क्या होगा, यहां पर न्यायालय जो है फिर बड़े लेवल के जो अमीन होते हैं, sarkari Amin जो होते हैं, उनका एक समझिए एक तरह से कमेटी है, उन लोग जाकर के नापी करेंगे। कहां पर? इसी प्लॉट को नापी करेंगे। अगर नापी जो इस sarkari Amin के द्वारा किया गया है अगर सही पाया गया तो भैया कोई दिक्कत नहीं, इसके इनके द्वारा न्यायालय के द्वारा जो जजमेंट आएगा वो मानना पड़ेगा। और अगर किसी तरह का परेशानी है कि भाई नहीं यहाँ पर जो नापी हुआ है वो गलत है, तो भाई जो न्यायालय के द्वारा नापी करके मिला है, जो दस्तावेज मिला है, जो मापी प्रतिवेदन और नक्शा मिला है, वही मान्य होगा, ये न्यायालय अपने जजमेंट में कह देगा सिंपली। लेकिन अगर यही सही पाया गया भैया तो फिर जिस तरह से सीमांकन हुआ है वही सही रहेगा, सिंपल सी फंडा है।
ठीक है, तो ये ये प्रक्रिया है, ये ये अधिकार दिए गए हैं आपको। आप चाहेंगे तो sarkari Amin बुला करके आप नापी करवा सकते हैं, और अगर नापी में संतुष्टि नहीं मिलती है तो फिर आप कोर्ट का भी दरवाजा खटखटा सकते हैं। लेकिन कभी भी कोर्ट का दरवाजा खटखटाइएगा तो थोड़ा संभल के, क्योंकि विलंब होने की चांसेस बहुत ज़्यादा होती है ये सब मामलों में, पेंडिंग बहुत ज़्यादा रहता है ये सब केस, ठीक है, इसीलिए थोड़ा सोच समझ करके। तो चलिए दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि किस तरह से कोई व्यक्ति sarkari Amin को बुला सकता है और कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें होती है। जहां तक मुझे ख्याल है, उम्मीद है कि आपको सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। तो अब क्या बात करें, लगभग में तो सारा चीज़ बात हो ही गया है, ठीक है। और कुछ वैसा अगर छूटा होगा तो कमेंट करके बताइएगा, हम बाद में बता देंगे, क्योंकि भाई बताते बताते बहुत सारी चीज़ें आ जाती है तो बता देते हैं, तो उस क्रम में जो है कहीं कहीं कुछ छूट भी जाती है। लेकिन वो छूट गया तो ऐसा नहीं कि आपको नहीं समझ, जो समझाने वाला चीज़ था समझा दिया, लेकिन उसके अलावा अगर कुछ चीज़ें थी जो बताना चाहिए था नहीं भी बताते, कोई दिक्कत कभी कभी होता है, छूट जाता है, तो क्या कीजिएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जितना बताया गया है उसको कम से कम ले लीजिएगा ना, वही काफ़ी है आपके लिए। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, ज़्यादा हम बकवास नहीं करते हैं, यहीं पर वीडियो को स्टॉप करते हैं।